हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद। और दोस्तों आज हम लोग शुरू करने वाले हैं Marathi. हम लोगों ने English के सभी चैप्टर को पढ़ा दिया है, उम्मीद है आपने भी अच्छे से उसका पठन कर लिया होगा और आपको सभी चैप्टर समझ में आ गए होंगे। तो अब आगे बढ़ते हैं, अब हम शुरू करेंगे Marathi दोस्तों। तो Marathi में सबसे पहला चैप्टर जो है वो एक प्रेयर है दोस्तों, तू बुद्धि दे तू तेज दे। मतलब ये प्रेयर के फॉर्म में है और ये प्रार्थना है, तो कभी भी ये एग्ज़ाम में आता नहीं है। तो हम लोग डायरेक्टली शुरू करते हैं संतवाणी से। संतवाणी में पहला जो है हम लोग का वो है अंकिला मी दास तुझा, और जो दूसरा है वो है योगी सर्वकाळ सुखदाता। तो पहला हम लोग अंकिला मी दास तुझा ख़त्म करते हैं। तो अंकिला मी दास तुझा एक अभंग के अभंग के बुक से लिया गया है, अभंग से लिया गया है और अभंग का ये एक फॉर्म है और इसे लिखा है संत नामदेव ने। ये कविता नहीं है, ये एक अभंग है। तो संत नामदेव यहाँ पे क्या कहना चाहते हैं, क्या बोलना चाहते हैं, वो यहाँ पे लिखा हुआ है। तो चलिए पढ़ते हैं और समझते हैं कि वो क्या कहना चाहते हैं। अग्नि माझी पड़े बाळू, माता धावे कनवाळू। मतलब जेव्हा एखादा बाळ, मतलब जब कोई एक बच्चा आग में पड़ता है तो किस तरीके से उसकी मम्मी उसको बचाने के लिए दौड़ती है। तो अग्नि माझी मतलब अग्निमध्ये, पड़े बाळू, बाळू मतलब बाढ़, माता धावे कनवाळू, कनवाळू मतलब दयालु, मतलब दयालु माँ जिस तरीके से अपने बच्चे को बचाने के लिए दौड़ती है जब उसका बच्चा आग में पड़ जाता है। तैसा धाविया माझा माझिया काजा अंकिला मी दास तुझा। मतलब ये कहते हैं कि जिस तरीके से उसकी मम्मी उसको बचाने के लिए दौड़ के जाती हैं, वैसे ही आप मुझे बचाने के लिए मेरे काम वो मेरी मदद करने के लिए आप मेरे काम में आओ। और अंकिला मतलब अंकित झालेला, अंकिला मतलब अंकित झालेला, आपका मैं दास हूँ, आपका मैं सेवक हूँ, आप मेरी मदद करो जब भी मुझे काम पड़े, जिस तरीके से एक मम्मी अपने बच्चे को बचाती है। समेची झेपावे पक्षिणी पिली पड़तची धरणी। मतलब कि कहती हैं कि ये संत नामदेव कहते हैं कि जैसे ही एखादा पक्षिणीचे पिलू, मतलब एक पक्षी का जब बच्चा जैसे ही ज़मीन पर पड़ता है, तुरंत जिस तरीके से उसको बचाने के लिए उसकी मम्मी तुरंत समय मतलब लगेज भाग कर जाती है उसको बचाने के लिए, जब उसका बच्चा धरती पर पड़ता है मतलब ज़मीन पर गिरता है, उसी तरीके से आप मेरी मदद करो। अब यहाँ यहाँ पे वेगवेगळे दृष्टांतातून त्याने प्रार्थना स्पष्ट केली आहे। भुकेले वत्सरावे धेनू हंबरत धावे, मतलब वत्सरावे मतलब वासराचे आवाजाने, धेनु धेनु का बच्चा वासरू। तो वासरू को जब भूख लग, लगती है, तो जब उसको भूख लगती है तो उसको खाना खिलाने के लिए तुरंत धेनु जाता है, क्योंकि धेनु मतलब गाय को पता चल जाता है कि उसका बच्चा भूखा है। कैसे? उसकी आवाज़ से, वत्सरावे।
वणवा लागलासे वनी पाड़स चिंतित हरणी, मतलब कि वणवा मतलब रानात लागलेली आग, आग वणवा मतलब आग। तो जब वन में मतलब जंगल में आग लग जाती है तो उस समय सभी लोग वहाँ से भाग जाते हैं, पर पाड़स को बचाने के लिए हरणी चिंतित रहता है, मतलब हिरन अपने बच्चे को बचाने के लिए चिंतित रहता है। पाड़स मतलब हरणीचे पिल्लू। नामा मणे मेघा जैसा विनवितो चातक तैसा। नामा मतलब नाम, नामदेव बोलते हैं यहाँ पे कि जैसे बादलों के लिए चातक पक्षी, चातक पक्षी एक काल्पनिक पक्षी है, इसे कहा जाता है कि ये पक्षी सिर्फ बादल का पानी पी के जिंदा रहता है और कोई पानी नहीं पीता है, सिर्फ स्वच्छ पानी बादल का। तो वही यहाँ पे कहते हैं जिस तरीके से चातक बादल का इंतजार करता है, उसकी विनौनी करता है, वैसे ही मैं आपकी विनौनी कर रहा हूँ, आप मेरे काम में दौड़ के आइए। ऐसा संत नामदेव श्री विट्ठल से कहते हैं। उनकी ये प्रार्थना श्री विट्ठल के लिए है। तो मुझे उम्मीद है आपको चैप्टर समझ में आया होगा, बहुत ही ईजी चैप्टर है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे योगी सर्वकाळ सुखदाता।